नए सप्ता की शुरुवात आज यानी 29 अप्रेल 24 से हो चुकी है ये नएा सप्ता यानी 29 अप्रेल से 5 मई तक का समय कुछ राशियों के लिए बोहत ही बढ़िया रहने वाला है तो कुछ राशियों को थोड़ी परिशानी हो सकती है चलिए जानते हैं जोतिशी से मेश से मीन तक सभी राशियों के लिए कैसा बीतेगा ये सप्ता अब नए सप्ता में मेश राशियों के लिए शकारात्मत रहने वाला है कैरियर कारोबार में ब्रद्धी होगी और नोकरी में प्रमोसन का योग बन रहा है ब्रिसव रासी वालों का जादा खर्च के साथ साथ यह सप्ता आपके हर कार्ज में बाधा उत्पन हो सकता है मिथुन रासी वालों का यह सप्ता मन्चाहा कार्ज होंगे सभी कार्ज पूरे होंगे और जिम्मेदारियां भी बढ़ेगी करक रासी वालों के लिए सभी मनो कामनाएं पुरुन होगी इस सप्ताह में जो भी कार्ज करेंगे उसमें मन लगेगा शिंग रासी वालों का या सप्ताह मिला जुला रहेगा और कार्ज के छेत्र का बोज जो है वह जादा रहेगा कन्या रासी वालों का या सप्ता मिला जुला रहने वाला है कोई भी काम जल्दिवाजी में नो करें जल्दिवाजी में फैसला नोने हानी हो सकता है तुला रासी वालों का या सप्ता नकारात्मक रहने वाला है, या सप्ता आपका अच्छा नहीं रहेगा, चोट चपेट की संभावना रहेगी, ब्रिस्चिक रासी वालों का या सप्ता मिला जुला रहेगा, और शत्रू आपके उपर हावी होंगे, कोई भी कार्द करने के प बल आपको कम मिलेगा मकर रासी वालों का यह सब्ता सुभ रहने वाला है रोजी रोजगार में बृद्धी होगी और यह सब्ता आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है कुम रासी वाले का यह सब्ता कारज पूरा नो होने के कारण आपके उपर मांसिक तनाव बना रहे मीन राची वाले का या सब्ता सकारात मग रहने वाला है आपका या सब्ता में भूमी वाहन इत्यादी खरिदने का बहुत अच्छा जोग है आप जदी नौकरी करते हैं तो आपका प्रमोशन का भी जोग बन रहा है लोकल 18 देवघर से परमजीत सिंग की रिपोर्ट